आज हम बात करेंगे कि अगर आपके बाल टूट रहे हैं कमजोर हैं बेजान है तो इसके लिए हमें कौन सा उइल यूज करना चाहिए आज मैं आपको बताऊंगे डिया वाइल जो कि आमला उइल में बनाने वाली हूँ तो आप किस तरीके से बना सकते हो चलिए वीडियो में देख लेते हैं तो आपको लếnा है नारेल का तेल और सुख्य आमले लेने हैं कुछ। आप अपने again ले सकते हो और उसको गरम करना और तब तक जब तक डिब घूल बलैक न हो जो लेडिस होती थी वो आमला का तेल अपने बालों में लगाती थी तो उनके बाल बहुत मजबूत रहते थे तो आज मैं बात करूंगी डावर आमला हेर ओयल की जो की इसका प्राइस है काफी सस्ता है और यह और काम भी इतना अच्छा करता है क्योंकि आमला तो वैसे बालो को बाल के लियूद पानी जब होँस मैंने ओल कोफा से झाल त hyperляются हावर रोओं प्रोंते हैं टवक् अपने बालों के ओपर ने गजान आप भी रए और और एकदम बालों की तो ढोल झाईगी तो आमलाने बनाड़ी तो मैंने a दो घुग यहीग मेंने घके तो और यह जो ओयल है दोनों में आपको डिफरेंस पता ही नहीं चलेगा दोनों ओयल एक है आप यह तो बना सकते हो या खरीज सकते हो इसकी स्मेल भी काफी अच्छी है और देखा जाए तो यह थोड़ा थीक लगता है लगाने के बाद तो इसको क्या करना है लगाना है अपने अवरा औलों के ऊपर जो आमला ओइल होता है वह आपके बालों को इस अन प्रव्त होता है आप चाहो तो बनाता है आप स्ट्रोंग बनाता है ऩो बीजान के बीजान बहुते बनाता है Add to Cash C करें कमेंट करें मेरे वीडियो पर और आप कोई भी जो भी आपको अच्छा लगे जो भी आपको सूट करता है आप वह लगा सकते हो आमला जो होता है वह सब के वालों के लिए बैस्ट होता है तो आप यह भी यूज करके देख सकते हो अगर आपको लगता है कि हमें कम कि ऐसा तेल आपको लगाना चाहिए जो कि आपके बालों को बहुत सारे बेनिफिट्स दे तो आप इस ओयल को ट्राय करकर डेपिनेटरी आप देख सकते हैं